फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कक्षा छः सात के प्रवाह कार्य पुस्तिका के कार्यपत्रक चार के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। हमें पहला प्रश्न दिया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जहां हमें दिया है पाँच हजार तीन सौ उनतीस, जिसको हमें इस तरह से लिखा गया है, पाँच हजार तीन सैकड़ा दो दहाई नौ इकाई। फिर पाँच हजार को लिखा पाँच गुणा एक हजार बराबर पाँच हजार, तीन गुणा सैकड़ा को लिखा तीन गुणा सौ तीन सौ, दो दहाई को दो गुणा दस, दस दूना बीस, यहाँ पर नौ इकाई यानी नौ गुणा एक, नौ एकम नौ। तो बिल्कुल इसी पैटर्न पर चलते हुए हमें आगे के प्रश्नों के इसमें जवाब देने हैं और ये तीनों प्रश्न रिक्त स्थान भरने हैं। तो चलिए शुरू कर देते हैं फटाफट से। दो हज़ार, ये देखो हमें दो हज़ार आठ सैकड़ा सात दहाई और तीन इकाई ऊपर वाली पंक्ति दी गई है। अब हमें क्या करना है, हज़ार के लिए एक हज़ार लिखना है। अब इनको गुणा करना है, दो गुणा एक हज़ार दो हज़ार, आठ इंटू सैकड़ा यानी आठ इंटू सौ आठ सौ, सात दहाई यानी सात गुणा दस, सात दहाई सत्तर, तीन इकाई यानी तीन गुणा एक तीन। ये हमारा एक सवाल हो गया। इसी तरह से अब हमें अब ऊपर नहीं लिखा तो ऊपर वाली संख्या भी हमें खुद को लिखनी पड़ेगी। तो चलिए फटाफट से लिख देते हैं। छः हज़ार एक सौ पैंतीस है तो छः एक तीन और ये पाँच। अब क्या लिखना है यहाँ पर, हजार सैकड़ा दहाई और यहाँ पर हम लिख देंगे इकाई। ठीक है, अब बिल्कुल उसी तरह से करना है, छः गुणा एक हजार छः हजार, एक गुणा सौ सौ, तीन गुणा दस तीस और पाँच गुणा एक पाँच, है ना, बिल्कुल आसान। चलो अब लिखते हैं वापस से। अब देखो यहाँ पर हमें प्लस भी गायब कर दिया, अब हमें प्लस भी खुद को लगाना है, है ना। तो ऐसे ही हम सीखेंगे। तो नौ हजार प्लस जीरो सैकड़ा प्लस जीरो दहाई प्लस आठ इकाई, है ना, आसान। चलो फटाफट से कर देते हैं। नौ गुणा एक हजार प्लस जीरो गुणा सौ प्लस जीरो गुणा दस प्लस आठ गुणा एक, नौ गुणा एक हजार नौ हजार, ज़ीरो गुणा सौ, ज़ीरो प्लस ज़ीरो गुणा दस, ज़ीरो प्लस आठ गुणा एक, आठ। तो ये हमारा पहला सवाल पूरा हो गया। और हमारा दूसरा है कि निम्नलिखित संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखिए। विस्तारित रूप में जैसा भी हमने लिखा था उसी तरह से हमें यहाँ क्या करना है, इसे विस्तारित रूप में लिखना है। तो चलिए शुरू कर देते हैं। यहाँ हो जाएगा हमारा एक हजार सात सौ तीस और ये पाँच, दो हजार आठ सौ पाँच, तो दो हजार आठ सौ ढाई पर कुछ नहीं है और ये पाँच, ठीक है। सात हजार छः सौ तीन, सात हजार छः सौ ढाई पर आगे फिर कुछ नहीं है और ये तीन, दो हजार आठ, देखो इकाई ढाई सैकड़ा हजार, तो ये दो हजार जीरो सैकड़ा जीरो दहाई और आठ इकाई, ये हमारा विस्तारित रूप हो गया। अगला प्रश्न हमसे दिया गया है, नीचे दिए गए विस्तारित रूप को क्या करना है, संख्या के रूप में लिखना है। विस्तारित रूप को संख्या के रूप में लिखना है। जैसे ही हमें दिया है आठ हज़ार प्लस सात सौ प्लस बीस प्लस पाँच, तो हमने कहा भैया आठ गुणा एक हज़ार, और इस तरह से लिखना भी है इनको और फिर संख्या बनानी है। तो चलो शुरू कर देते हैं। यहाँ पर सात हज़ार है तो हज़ार से तो सात को गुणा किया, यहाँ सात हज़ार, इसे ही हमें नीचे अंक शब्दों में भी लिखना है इस तरह से सात हज़ार, ठीक है। सैकड़ा पर कितना है, दो सौ दो है, तो ये दो गुणा सौ, तो ये दो सैकड़ा। दहाई के स्थान पर क्या है अंक, अस्सी आठ, तो ये हमारा हो जाएगा आठ दहाई। इसी तरह से इकाई के अंक पर क्या है हमारे पास तीन, तो यहाँ तीन गुणा एक हो जाएगा तीन इकाई, और हम इसे लिख देंगे सात दो आठ तीन, सात दो आठ तीन, ठीक है। चलो आगे शुरू करते हैं। अगला प्रश्न इसी तरह से, फिर यहाँ क्या लिखना होगा हमें, सबसे पहले हम इस तरह से लिख दें, तो चलो फटाफट से शुरू करते हैं। तो ये छः गुणा एक हज़ार, सात गुणा सौ, तीस गुणा दस और दो गुणा एक। ठीक है, है ना आसान? तो चलिए आगे का काम करते हैं। इनको वापस शब्दों में भी लिखना है। छः हजार सात सैकड़ा और तीन दहाई दो इकाई। अब ये हो जाएगा हमारा पूरा संख्या क्या बन जाएगी, छः हजार सात सौ बत्तीस। ठीक है, अगला प्रश्न हमें इसी तरह से करना और लास्ट क्वेश्चन है, तो चलो फटाफट से इसे भी कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पर आठ सौ लिखा है तो यहाँ आएगा आठ गुणा सौ, फिर दो हजार है तो दो गुणा एक हजार यहाँ आएगा, तीन इकाई में आ रहा है तो तीन गुणा एक यहाँ आएगा और चालीस दहाई में आ रहा है तो चार गुणा दस यहाँ आएगा। अब हम इसे सही से लिख देते हैं। दो हजार है, आठ सैकड़ा है, चार दहाई है और तीन यहाँ पर इकाई है। तो इतना हो गया हमारा दो हजार आठ सौ तैंतालीस। तो इस तरह से हमारा कार्यपत्रक चार कंप्लीट हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कार्यपत्रक पाँच के साथ। Thanks for watching. Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सभी दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी जल्द से अपने कार्यपत्रक पूरे कर पाएँ।